एकदम पीछे देखो बेटा।
हेलो फ्रेंड्स, आज हम जा रहे हैं जयपुर से अजमेर। तो जयपुर से अजमेर का रास्ता मैं आपको बताती हुई जाऊंगी कि हम कैसे कैसे जा रहे हैं और जो भी रास्ते में जो चीज़ें आएगी दिखाने योग्य वो मैं आपको दिखाऊंगी। तो चलिए हम चलते हैं। तो चौकी ढाणी से हम अपना जो रास्ता है शुरू कर रहे हैं और अजमेर चलेंगे अब। तो अभी टाइम हो रहा है टू फिफ्टी, तो देखते हैं कि कितना हमें टाइम लगने वाला है वहाँ पर। तो जितना भी टाइम लगेगा और जो भी रास्ते में आएगा वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो आप बने रहिए मेरे vlog में। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबा दीजिए ताकि मेरे व्लॉग्स और कुकिंग वीडियोज़ आप देख सके। तो फ्रेंड्स अभी हम हैं वाटिका रोड पर और तो अभी हम अजमेर बाईपास रोड पर एंटर करने वाले हैं और वहाँ से अजमेर की तरफ रवाना हो जाएंगे। तो हम अजमेर बाईपास रोड पे पहुँचने वाले हैं और इसको जयपुर रिंग रोड भी कहते हैं। तो ये है जयपुर रिंग रोड। यहाँ पर तो यहाँ पर हम आगे हैं जयपुर रिंग रोड पर और ये देखिए रोड बहुत स्मूथ है, अच्छी है, साफ सुथरी बनी हुई है। और यहाँ से सीधा अजमेर। तो यहाँ पर गाड़ी की स्पीड सौ है और ये जो अपनी रोड बनी हुई है बहुत ही स्मूथ रोड है और गाड़ियाँ ऐसे भागती हुई जा रही है। ये तो ऐसी रोड है जहाँ पे रिदम डांस कर सकती है बढ़िया सा, दोनों साइड फ्लावर।
तो फ्रेंड्स, इतनी अच्छी रोड को हम छोड़ रहे हैं अभी, जयपुर रिंग रोड को। एन एच फोर्टी एट पर हम चढ़ चुके हैं। तो यहाँ पे जाम लग चुका है। देखिए अभी इतनी देर ये जो रोड थी बहुत ही मस्त थी, मज़े आ गए थे। साइड में येलो येलो फ्लावर और इतनी स्मूथ रोड। हाँ, चोखा पंजाब भी है यहाँ पर, जैसे चौकी रानी है। यहाँ पर फिर से एक टोल प्लाजा आ चुका है। ये साइडों में जो ये लगी होती है बेल, उसके फूल बड़े अच्छे लगे। और यहाँ पर रोड के साइड जगह जगह पर ये कंबल वाले बैठे हुए हैं, ब्लैंकेट मिल जाएंगे आपको यहाँ पर। ये ये देखो थोड़ी थोड़ी दूरी पर बहुत सारे कंबल वाले आए हैं। ये देखो फ्रेंड्स, कितनी सारी बकरियां हैं। ये <laughs> बकरियों ने हमारा रास्ता काट दिया, तो अब यात्रा बहुत ही मंगलमय होगी हमारी। ये देखिए पहाड़ों ने फिर से दस्तक दे दी है हमें। किशनगढ़ यहाँ से पचास किलोमीटर दूर है और अभी हम जब चल रहे हैं तो हम वेस्ट साइड चल रहे हैं, तो गाड़ी चलाने में इनको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि सामने सूरज पड़ रहा है आंखों में। तो मैं इनको दे रही हूँ चश्मा, इनको कह रही हूँ गॉगल्स पहन लो। तो देखते हैं गॉगल्स पहन के अच्छे से ड्राइव कर पाएंगे कि नहीं। कैसा दिख रहा है? सही है। तो फ्रेंड्स, हमें लगभग एक घंटा और बीस मिनट हो गए जयपुर से निकले हुए और हम पहुंच चुके हैं दूदू। ये दूदू एक प्लेस का नाम है, यहाँ पर जगह का नाम है।
तो यहाँ पर ये सिद्धि विनायक होटल है, तो यहाँ पे हम चाय पीने के लिए रुके हैं। तो ये लेके आए हैं चाय, और चाय आई है कुल्हड़ में। तो ये देखिए, वाह क्या गजब की चाय है। तो हम चाय पीते हैं अभी यहाँ पर, फिर मैं आपसे मिलती हूँ। तो मैं यहाँ पर चाय एंजॉय कर रही हूँ, काफ़ी अच्छी टेस्टी चाय बनी हुई है। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी बड़ा ऐसे होटल बना हुआ है यहाँ पर, तो अंदर बैठने की भी सुविधा है, आप अंदर बैठ के खाना पीना खा सकते हैं अपना। और इधर वॉशरूम भी बने हुए हैं। कैसे दे रहे हो भैया ये?
जी
ये कैसे है?
एक सौ पचास का है जी।
डेढ़ सौ का है।
डेढ़।
अच्छा, और ये क्या है?
ये दीपक देखो ना, एंटी कारीगरी आराम से देखो, पूरा एक पत्थर
अच्छा, ये कितने के?
एक सौ का है, इतना बड़ा एक सौ का आता है, और वो सेम है रेट।
अच्छा, सौ का है।
इसमें छोटी मेहनत है ना।
हम्म। और ये जो हाथी से बने हुए ये?
ये दो सौ का आता है, इसके अंदर भी कारीगरी है।
अच्छा, तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर छोटे छोटे हाथी बहुत सुंदर बने हुए हैं पत्थर से।
ये अगरबत्ती का सब चीजें हैं मार्बल की है। ये दर्जन दर्जन बेचते हैं,
अच्छा,
किसी को ले छोटा सा
हम्म, ये किस रेंज में है?
फिफ्टी का पचास का। वो तो जैसा मेहनत होगा वो लेंगे, हम गलत नहीं लेने देते।
अच्छा, हम्म
अगरबत्ती लगाने हम तो सामने चीजें ओपन है।
हम्म।
हाँ अगरबत्ती के लिए भाई।
रिदम इधर देख,
हम्म। क्या हुआ?
आप कहाँ जा रहे हो?
मैं अजमेर जा रही हूँ मेरी बुआ जी के घर।
अच्छा, कितनी एक्साइटेड।
हम्म। बहुत ज्यादा इस एक्साइटमेंट में आधा जूस भी खत्म हो गया।
<laughs> तो अभी फ्रेंड्स आपको पता है कौन सी जगह आई है? अभी आई है दांतरी, और दांतरी से हम चलेंगे तो अजमेर के लिए लगभग सवा घंटा दूरी बता रहा है गूगल, तो हम सवा घंटे में अजमेर पहुंच जाएंगे। अजमेर यहाँ से है उनचास किलोमीटर।
और स्पीड लिमिट है सौ किलोमीटर पर आवर और हम चल रहे हैं अस्सी पर।
रोड बस रोड के लिए सो सही है।
रोड तो बहुत ही मस्त है। रोड तो जब से आए हैं अजमेर, और इधर ये जयपुर वाली जो रोड है वो अजमेर की तरफ जा रहे हैं, ये भी बहुत ही स्मूथ चल रही है गाड़ियाँ, इस पर बहुत ही अच्छी बनी हुई है। और बाहर के व्यू तो इतने शानदार है कि आपको बोर तो बिल्कुल ही नहीं होने देंगे।
In five hundred left to stay on National Highway forty-eight.
ये देखिए बंदर सिंदरी आ गई है। किशनगढ़ के लिए इधर मुड़ने के लिए कह रहे हैं, तो हम इधर जाएंगे क्या इस साइड को?
बाईपास करेंगे।
सारी चीज़ें आज आप बाईपास कर रहे हो, कुछ नहीं दिखा रहे हो।
Meters, keep right to stay on National Highway four forty-eight.
ये आ गया किशनगढ़। तो यहाँ पर बहुत सारे अच्छे अच्छे मार्बल्स दिखाई दे रहे हैं हमें। किशनगढ़ के मार्बल तो बहुत ही फेमस है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मार्बल ही मार्बल है यहाँ पर। ये व्यू भी बहुत ही मस्त आ रहा है, सामने पहाड़ियाँ दिखाई दे रही है। फ्रेंड्स ये जो सामने जो सीन है ना, मैं आपको बता नहीं सकती, इतना मस्त सीन है। कैमरे में तो मैं नहीं ले पा रही हूँ इतना अच्छा सा, पर मैं डायरेक्ट इसको देख रही हूँ तो क्या गजब का सीन है। मतलब एक बार तो ज़रूर आना बनता है यहाँ पर।
टाइमिंग का भी ध्यान रखना पड़ेगा, इस समय ये सीन दिखेगा पहाड़ों में और जो है।
हम्म हाँ, जब सनसेट होने वाला होता है ना उस टाइम, शाम के अभी क्या टाइम हो रखा है, साढ़े पाँच बज रहे हैं। हम्म
ऐसी ड्राइंग मैंने बचपन में बहुत बनाई है।
इसकी तो फोटो खींचनी चाहिए इसी।
हम्म
हाँ, अब ये फाइनल वो वैसा
हाँ हाँ सही है।
हम्म
पहाड़, फिर नदी और सूरज, आधा सूरज, उसकी रेस छिप गया पहाड़।
छोटा सा मुंह में से निकलता हुआ।
हम्म थोड़ा सा दिखाई दे रहा है बस। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप इसे लाइक करो और शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लो और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना ताकि ऐसी नई नई वीडियोस आपके सामने आती रहे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अजमेर में आपका हार्दिक स्वागत है, बोर्ड लिखा हुआ आ गया है और हम पहुंच चुके हैं अजमेर।
दो घंटे चालीस मिनट।
तो हमें जयपुर से अजमेर पहुंचने में करीब ढाई घंटे लग गए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे रिदम जो है कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहती है, तो देखिए।
तो गाइस, तो अभी हम लोग पेट्रोल पंप पे रुके थे, तो वहाँ पे हमने अपने टायर्स की, अपने कार के टायर्स की हवा चेक करवाई थी, तो वो थर्टी सिक्स से फोर्टी फोर आ गई थी, प्रेशर बढ़ गया था। तो हमें प्रेशर बढ़ा हुआ नहीं चाहिए, हमें टाइम टू टाइम कार का, जब हमने जैसे फोर के फोर हंड्रेड किलोमीटर TRAVEL करा था तो हम लोगों का थर्टी सिक्स से फोर्टी फोर आ गया, इसलिए अभी हमने चेक करवा लिया, वरना फिर रास्ते में टायर फट सकते हैं, घिस सकते हैं, ख़राब हो सकते हैं।
हाँ।
और अगर आप लोग और भी दूरी तय कर रहे हैं तो फिर हमें टायर चेंज भी करवा लेना चाहिए अगर आपके टायर की कंडीशन अच्छी नहीं है तो।
तो फ्रेंड्स ये बता रहे हैं हमें कि ये आ गई है घुघरा घाट, घुघरा घाटी। सोफिया कॉलेज है यहाँ पर और घुघरा घाटी आ गई है। तो हम यहाँ पर बीच में से निकल रहे हैं अभी, और शाम होने वाली है, छह बज चुके हैं, होने वाली नहीं है, हो चुकी है शाम तो।
In three hundred meters, continue straight past Vikram Bera to stay on Jaipur Road. Meters, at the roundabout, take the third exit onto Civil Lines Road, Savitri Girls College Road.
तो ये देखिए friends, केंद्रीय बस स्टैंड आ चुका है अजमेर का। तो हम अजमेर, ये है bus stand Ajmer.
In two hundred meters, at the roundabout, continue straight to stay on Civil Lines Road, Savitri Girls College Road.
तो यहाँ पर सामने फ्रेंड्स AANASAGAR झील है। वाह फ्रेंड्स, तो आप ये देखिए AANASAGAR का व्यू, बहुत ही मस्त झील है ये। कलर देखिए इसमें कितना सुंदर कलर आ रहा है, येलो येलो। तो अभी सनसेट हुआ है तो इसमें थोड़ी थोड़ी लाइट भी पड़ रही है। तो इधर लाइटें जमजमा रही है पानी के अंदर।